हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं बना रही हूँ पास्ता। ये देखिए, गैस पर एक बर्तन रख दिया है मैंने, उसमें पानी डाल रही हूँ। पानी को हम गर्म होने देंगे। देखिए, पानी गर्म हो चुका है। इसमें ऑयल डाल रही हूँ थोड़ा सा, एक टेबल स्पून और एक बाउल पास्ता, आधा टेबल स्पून नमक। इसको हम अच्छे से बॉईल होने देंगे, सॉफ्ट होने तक। पास्ते में उबाल आ चुका है। देखिए, पास्ता उबलकर बिल्कुल तैयार है, अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम गैस को ऑफ करेंगे, पास्ते को साइड में रख देंगे। हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में मैं ऑयल डालूँगी। ऑयल को हम गर्म होने देंगे। देखिए, ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं जीरा डालूँगी। जीरा हमारा अच्छे से भुन गया। उसमें मैं दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज लिए हैं, दो मीडियम साइज़ के टमाटर और एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च। इसमें प्याज डाल दिए हैं। प्याज को हम अच्छे थोड़ा सा भून लेंगे, एकदम अच्छे से सॉफ्ट नहीं करेंगे। देखिए, प्याज भुन चुका है, इतना ही भुनना है हमें। हम इसमें शिमला मिर्च डालेंगे। शिमला मिर्च भी भुनकर तैयार है। अब इसमें मटर डालूँगी। ये आधा बाउल मटर लिया है मैंने, इसको हल्का सॉफ्ट कर लेंगे। हम इसमें टमाटर डालूँगी। टमाटर को भी थोड़ा सॉफ्ट होने तक पकाएँगे।
टमाटर भी पककर बिल्कुल तैयार है। अब इसमें मैं डालूँगी हल्दी पाउडर, आधा टेबल स्पून। इसको मिक्स करते हुए थोड़ी देर भून लेंगे। अब उसमें मैं डालूँगी मिर्ची पाउडर, आधा टेबल स्पून। इसको भी हम मिक्स करेंगे, थोड़ी देर भून लेंगे। अब मैं डालूँगी pasta जो मैंने उबाल कर रखा था। ये देखिए pasta कितना अच्छा उबला है, बिल्कुल खिला खिला। तो अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ी देर मसालों के साथ पकने देंगे। इतना खिला खिला pasta है। इसमें डालूँगी हरा धनिया, थोड़ा नमक। नमक मैंने बॉईल करते समय भी डाला था, इसलिए मैं कम ही डालूँगी, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। pasta बनके बिल्कुल तैयार है। आप भी बनाएं, खाएं, सबको खिलाएं, बहुत पसंद आएगा। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।